हेलो साथियों, Krishi Vigyan में आप सबका स्वागत है। साथियों, Krishi Vigyan में आज हम जानेंगे crown root initiation in wheat, यानी जो क्राउन रूट का निकलना है गेहूं में, उसके बारे में हम समझेंगे। क्या-क्या समझेंगे? समझेंगे कि क्राउन रूट जड़ में क्या, गेहूं में क्या है, किसको क्राउन कहते हैं, और क्राउन रूट गेहूं में क्या होता है, और क्राउन रूट का इम्पोर्टेंस क्या है गेहूं में, इन सब के बारे में समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि क्राउन रूट क्या होता है, या सबसे पहले समझे क्राउन क्या होता है। जैसा कि आप इस वाले फिगर में देख रहे हो, इसमें क्राउन नहीं डेवलप हुआ है। इस वाले में देखो, इसमें भी अच्छी तरीके से क्राउन नहीं डेवलप हुआ है। इस वाले में देखो, इसमें भी क्राउन अच्छी तरीके से नहीं डेवलप हुआ है। क्राउन का बेसिक मतलब होता है ताज। अब इस वाले में देखो, यहाँ पे ये जो है गांठ, ये जो दिख रही है, ये धीरे धीरे क्राउन डेवलप हो रहा है। तो ये जो ताज जैसी अवस्था है, इसको बोलते हैं क्राउन। तो यहाँ पर धीरे धीरे ये क्राउन डेवलप हो रहा है। तो गेहूं में जो ये ताज जैसी अवस्था है, गांठ जैसी अवस्था, अवस्था होती है, इसको बोलते हैं क्राउन। और यहाँ से सबसे पहले जहाँ पर हमारा बीज होता है गेहूं का, सीड होता है, वहाँ से सेमिनल रूट्स निकलती हैं। जैसे यहाँ पे ये देखो, ये देखो, ये सब क्या है, सेमिनल रूट्स हैं। ये यहाँ पे ये, ये क्राउन है, और यहाँ पे हल्का सा देखो, यहाँ पे ये निकल रहा है, ये, ये क्या है, क्राउन रूट है। ये क्राउन रूट में आगे बदलेगा जाके। अब हम समझते हैं क्राउन roots क्या होती हैं। यहाँ से जो निकली सेमिनल रूट्स होती हैं, उनका काम सिर्फ इतना होता है पौधे को शुरुआत में ज़मीन से खाना पानी प्रदान करना। मगर बाद में जो से क्राउन roots है, अब देखो यहाँ पर ये गांठ है, इसको बोलते हैं क्राउन। यहाँ से ये जो जड़ निकली इसको बोलते हैं रूट्स, यानी क्राउन roots. और ये वाला जो स्टेज है इसको बोलते हैं क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज। अब मेन जो काम है वो हमारा इन्हीं जड़ों का है, यानी ये जो क्राउन roots हैं इन्हीं जड़ों का हमारा मेन काम है। अब हम समझे कि क्राउन roots जो हैं, क्राउन roots का इम्पोर्टेंस क्या है। तो क्राउन roots का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। पहली बात तो जो ज़मीन में न्यूट्रिएंट्स पड़े पड़े हुए हैं वो क्राउन roots ही अवेलेबल कराता है प्लांट्स को।
अगर गेहूं में crown roots ना बने तो जो टिलर्स हैं, यानी जो कल्लों की संख्या है, टिलरिंग है, वो गेहूं में नहीं होगी और जो गेहूं की बढ़वार है वो अच्छी तरीके से नहीं हो पाएगी, क्योंकि सेमिनल रूट्स आप यहाँ पर देख रहे हो ये तो बेकार हो गई, यहाँ पर तो बिल्कुल सेमिनल रूट्स हैं ही नहीं। तो जो काम, मेन काम है वो इन्हीं रूट्स का है, ये जो crown roots हैं इन्हीं जड़ों का मेन काम है। तो इनका बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट होता, इम्पोर्टेंस है, महत्व है गेहूं की खेती में। ऐसा सभी फसलों में नहीं होता है। किसान सा-, साथियों, उम्मीद है कि आज का ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, crown roots के बारे में आपको समझ में आया होगा, क्राउन क्या होता है, crown roots क्या होते हैं और crown roots का इम्पोर्टेंस क्या है। हमें दीजिए इजाज़त। Thank you, thank you very much.